दोस्तों, आज हम देखेंगे एक देसी दारू में और एक हाई एंड whisky में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि जितने में ये एक बॉटल आएगी उतने में ऐसी सौ बॉटल्स आ जाएँगी। मोलासिस का यूज़ किया जाता है इसको बनाने के लिए। मोलासिस एक बाय प्रोडक्ट है शुगर केन जूस का। जब भी गन्ने के रस से चीनी बनाई जाती है, लास्ट में एक ब्लैक सब्सटेंस रह जाता है जो कि काफ़ी इजीली मार्केट में मिल जाता है, काफ़ी सस्ता होता है। उसी से देसी दारू बनाई जाती है। बढ़िया whisky बनाने के लिए ग्रेन्स का यूज़ किया जाता है और मॉल्ट्स का यूज़ किया जाता है। देसी दारू में आपको जो whisky का टेस्ट मिलता है ये आर्टिफिशियल होता है, इसमें आर्टिफिशियल फ्लेवर्स और आर्टिफिशियल कलर्स यूज़ किया जाता है। दूसरे हाथ में एक बढ़िया whisky में आपको आर्टिफिशियल फ्लेवर्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे, आपको जो एग्जैक्ट टेस्ट मिलेगा वो whisky का मिलेगा। तीसरा जो पॉइंट है, देसी दारू को बिल्कुल भी मैच्योर नहीं किया जाता, जैसे ही ये बनती है ये सेल के लिए मार्केट में आ जाती है। दूसरी तरफ़ एक बढ़िया whisky को एज किया जाता है बैरल्स में, जिस वजह से उसका जो टेस्ट है काफी।